Visual fit computer division के ऑनलाइन क्लासेस में एक बार फिर स्वागत करता हूं स्टूडेंट। आज हम फिर एक नई टॉपिक लेके आए हैं, जो टॉपिक अभी ADCA, DCA, triple C, BCC course पे जो पढ़ाए जा रहे हैं, इन टॉपिकों में जो पहला सब्जेक्ट चालू हुआ है, जिसका वीडियो मैं पिछले टॉपिक पढ़ाया था, इसका नाम एम एस डॉस है। तो एम एस डॉस क्या होता है और एम एस डॉस को चलाने के लिए कंप्यूटर में कौन-कौन सी फाइल की आवश्यकता होती है, यानी उसकी इंटरनल फाइल के बारे में जानेंगे। तो आज हम जानेंगे स्टूडेंट कि एम एस डॉस को ऑपरेट करने के लिए किस कमांड का यूज किया जाता है, यानी कमांड क्या होता है और ये कमांड कितने प्रकार के होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एम एस डॉस में कमांड क्या होता है। What is the command? In computing, command is a directive to a computer program to perform a specific task. It may be used by a command line interface such as a shell or as input to a networking service as part of the network protocol or as an event in a graphical user interface triggered by the user selecting on selecting an option in menu. आइए स्टूडेंट इसका डेफिनेशन हिंदी में देखें। एंड, uh, कंप्यूटर कंप्यूटिंग में एक कमांड कंप्यूटर प्रोग्राम को एक विशिष्ट कार्य करने के लिए निर्देश, निर्देश है। यह कमांड लाइन इंटरफेस के माध्यम से जारी किया जा सकता है, जैसे कि सेल या नेटवर्क प्रोटोकॉल के हिस्से के रूप में, नेटवर्क सेवा में इनपुट के रूप में या मेनू में एक विकल्प का चयन करने वाले उपयोगकर्ता द्वारा ट्रिगर किए गए ग्राफिकल यूजर इंटरफेस में एक घटना के रूप में है। यानी स्टूडेंट सीधा शब्द में कहा जा सकता है कि कंप्यूटर को निर्देश देने वाले इंस्ट्रक्शन या सिंटेक्स या लाइन को हम कमांड कहते हैं, जिसके माध्यम से कंप्यूटर को सूचना भेजा जाता है। तो आइए जानें ये कमांड कितने प्रकार के होते हैं। तो आपके स्क्रीन पे कमांड दो प्रकार के होते हैं, एक है इंटरनल कमांड और दूसरा है एक्सटर्नल कमांड। तो आइए स्टूडेंट सबसे पहले जानेंगे कि इंटरनल कमांड क्या होता है। तो आपके सामने है introduction on internal command. These the DOS command are called internal command because their code is included in command.com. The DOS in Windows 9X command processor. Since command.com is loaded into primary memory when DOS or Windows 9X is booted, the internal command are always in memory, uh, and can be executed at any times of without first beginning feathers for the disk secondary memory. तो आइए स्टूडेंट इसका डेफिनेशन हिंदी में देखें।
इन डॉस कमांड को आंतरिक कमांड कहा जाता है क्योंकि इनका code command dot com, DOS और विंडोज़ नाइन एक्स कमांड प्रोसेसर में शामिल है। चूँकि कमांड डॉट कॉम को प्राथमिक मेमोरी में लोड किया जाता है, जब डॉस या विंडोज़ नाइन एक्स को बूट किया जाता है तो आंतरिक कमांड हमेशा मेमोरी में होते हैं और किसी भी समय डिस्क सेकेंडरी मेमोरी में लाए बिना निष्पादित किए जा सकते हैं। यानी ऐसे कमांड जो कंप्यूटर ऑन करने पे पहले से कंप्यूटर में अवेलेबल होते हैं उन्हें हम इंटरनल कमांड या आंतरिक कमांड कह सकते हैं। तो आइए स्टूडेंट जानेंगे ये कमांड के इंटरनल कमांड कितने प्रकार के होते हैं। तो आपके सामने है टाइप्स ऑफ इंटरनल कमांड, जो सबसे पहले दिखा हुआ डायरेक्टरी, जिसको बोलते हैं, इसका फुल फॉर्म है डिस्क इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। दूसरा है एमडी यानी मेक डायरेक्टरी, तीसरा है सीडी यानी चेंज डायरेक्टरी, चौथा है आरडी यानी रिमूव डायरेक्टरी, पांचवा कॉपी कॉन, टाइप रीनेम यानी रेन शॉर्ट में बोलते हैं, डिलीट डेलिट को शॉर्ट में बोलते हैं, प्रॉम्प्ट एंड सीएलएस को शॉर्ट में सीएलएस कहते हैं, जिसका नाम है clear the screen and date time version. तो इतने कॉमन कमांड होते हैं जो कंप्यूटर्स में ऑलरेडी पहले से अवेलेबल है, इन्हीं को हम बोलते हैं इंटरनल कमांड। तो आइए स्टूडेंट सबसे पहले जानें कि डायरेक्टरी क्या होता है। तो आपके सामने है व्हाट इज द डायरेक्टरी, यानी डायरेक्टरी क्या होता है। तो a directory is defined as the organization, origination unit or container used to organize folder and files into historical structures. You can think of a directory as file cabinet that contain folder that contain files. तो आइए स्टूडेंट इसका डेफिनेशन हिंदी में जाने। एक निर्देशिका को एक संगठनात्मक इकाई या इंटरनेट के रूप में परिभाषित किया गया है जिसका उपयोग फोल्डर और फाइलों को एक श्रेणीबद्ध रचना में व्यवस्थित करने के लिए किया जाता है। आप एक निर्देशिका को एक फाइल कैबिनेट के रूप में सोच सकते हैं जिसमें फोल्डर होते हैं जिन्हें फाइल होती हैं। यानी डायरेक्टरी का सिंपल है कि directory is a collection of data, यानी जहां पे कई सारे फाइल फोल्डरों को इकट्ठा रखा जाता है उसे हम डायरेक्टरी कहते हैं। तो आइए स्टूडेंट ये जानें कि ये डायरेक्टरी कितने प्रकार के होते हैं। तो आपके सामने है टाइप्स ऑफ डायरेक्टरी, ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है रूट डायरेक्टरी और दूसरा होता है सब डायरेक्टरी। तो आइए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रूट डायरेक्टरी क्या होता है, तो आपके सामने है what is the root directory. In a computer file system and primarily used in the Unix and Unix like operating system, the root directory is the first or topmost directory in a historically in can be likened to the trunk of the tree as the starting point where a branch is originated for, uh, originated from. तो आइए स्टूडेंट इसका डेफिनेशन हिंदी में देखें।
एक कंप्यूटर फाइल सिस्टम में एक मुख्य रूप से यूनिक्स और यूनिक्स जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम में उपयोग किया जाता है। रूट डायरेक्टरी एक पदानुक्रम में पहली शीर्ष सबसे निर्देशिका है। यह एक पेड़ के तने से तुलना की जा सकती है, शुरुआती बिंदु के रूप में जहां से सभी शाखाएं निकलती है। यानी कहने का मतलब सिस्टम में जो सबसे पहली डायरेक्टरी क्रिएट किया जाता है उन्हें हम रूट डायरेक्टरी कहते हैं। तो आइए स्टूडेंट आगे देखें। And what is the sub directory. दूसरा डेफिनेशन आपके सामने है sub directory. And if a directory locate and within another directory it's called a sub directory and are sub folder of of that folder. The sub, uh, sub, uh, subdirectories may refer to the folder locate the directory within a folder as well as folder that are storage in other folder within a folder. तो आइए इसका ये नोट क्या है, display the size of one of more directories and subdirectories and files by using the do command size already displayed in 512 bytes। यानी जो सब सेकेंड डायरेक्टरी बनाई जाती है उसे हम सब डायरेक्टरी कह सकते हैं। एक सब डायरेक्टरी बनाने में 512 बाइट्स कंज्यूम होता है। तो आइए स्टूडेंट इसका डेफिनेशन हिंदी में देखें। यदि कोई निर्देशिका किसी अन्य निर्देशिका के भीतर स्थित है तो इसे उस फोल्डर का उपनिर्देशिका या सब फोल्डर कहा जाता है। उपनिर्देशिका एक फोल्डर के भीतर स्थित फोल्डरों को संदर्भित कर सकती है, साथ ही एक फोल्डर के भीतर अन्य फोल्डरों से संग्रहित फोल्डर है। यानी कई सारे फोल्डर एक फोल्डर में कई सारे फोल्डर होते हैं, यानी कि एक डायरेक्टरी में कई सारे डायरेक्टरी होते हैं, उन्हें हम सब डायरेक्टरी कहते हैं। आशा स्टूडेंट आपको समझ में आया होगा कि कमांड क्या होता है और ये कमांड कितने प्रकार के होते हैं। इसमें मैंने कमांड्स में आपको इंटरनल कमांड के बारे में बताया, एक्सटर्नल कमांड के बारे में बताया, डायरेक्टरीज के बारे में बताया और डायरेक्टरी कितने प्रकार के होते हैं। तो ये सारे जो टॉपिक्स आपको एक एक टॉपिक बहुत ब्रीफली और डिटेल समझाया जा रहा है, क्योंकि इन्हीं चीज़ों से आपके किसी भी कंपटीशन में अगर आप जैसे ट्रिपल सी या एसएससी बैंकिंग की कोई भी तैयारी करते हैं या किसी भी डिपार्टमेंट का एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है तो वहाँ से जो क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जाते हैं तो कंप्यूटर के इसी सब्जेक्ट में से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हर वीडियो को शुरू से अंत तक देखा कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए नमस्कार।